नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी दोस्तों का आपके अपने YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। समय की बड़ी खबर आ रही है हिमाचल प्रदेश से, जहां पर congress पार्टी ने चुनाव जीत लिया है और अब यहां पर सभी की निगाहें टिकी हैं कि अगला मुख्यमंत्री कौन होगा। आप लोगों को बताते चलें क्या कुछ है पूरा मामला। उससे पहले दोस्तों, न्यूज़ की तरफ बढ़ने से पहले अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में ही बने बेल के आइकन को जरूर दबाइएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा। खबर बताते चलें, congress विधायक दल की बैठक में एक लाइन का प्रस्ताव हाई कमान लेगा सीएम का फैसला। हिमाचल प्रदेश के चुनाव के बाद congress को बहुमत तो मिल गया है, लेकिन मुख्यमंत्री पर फैसला नहीं हो सका है। विधायक दल की बैठक में फैसला हुआ है कि मुख्यमंत्री का चुनाव हाईकमान करेगा। इसके लिए congress ऑब्जर्वर सभी विधायकों से एक एक करके मुलाकात कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में congress दफ्तर में हुई इस विधायक दल की बैठक में congress हिमाचल प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला, congress के दो पर्यवेक्षक, छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल, हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी शामिल रहे। हिमाचल प्रदेश चुनाव के बाद मुख्यमंत्री पद को लेकर के हो रही इस माथापच्ची में हिमाचल congress अध्यक्ष प्रतिभा सिंह सहित सभी नवनिर्वाचित विधायक भी बैठक में पहुंचे और वहीं विधायकों की इस बैठक से पहले प्रतिभा सिंह और चुनाव अभियान समिति के प्रमुख सुखविंदर सिंह सुक्खू के समर्थकों ने उनके पक्ष में जमकर के नारे लगाए। इस समय की बड़ी खबर थी दोस्तों। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने सभी दोस्तों में। आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।